तो ब्रेक के बाद आप सभी का सुवागते चलिए अब बात कर लेते हैं 36 कड़ की खबरों की जादेश में लागू किये गए हिट एंड रन कानून के खिलाब टास्पोर्टर और ट्रॉक ड्राइवर हर्ताल पर चली गए हैं असल नए प्रावधानों में दोशी ड्राइवर पर दस साल की सजा और साथ लाग तक के जुर्माने का प्रावधा रखा गया है जिसका ड्राइवर विरूत कर रहे हैं मदेबरीश और 36 गड़ समेट कई राज्यों में हर्ताल का असर की देखनी को मिल रहा है इसके लाब आपको बता दें कि फल सब्जियों की जादातर सप्लाई महराष्ट, पंजाब, यूपी और आंद्र जैसे बाहरी राज्यों से होती है इंदोर जबलपूर, रीवा, सतनाग, वालियार, उज्जल, समेट, कई जगों पर ट्रक खड़े कर दिये गए हैं ट्रांस्पोर्टर्स को हर्ताल के बाद आम जद्दा को खासी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है तमाम बस ट्राइवर भी हर्ताल पर चले गए चतिसकड की बात कर तो हर्ताल का सरी यहां पर भी देखने को मिल रहा है जहां रायपूर, बिलासपूर, रायगड, भुरदबदार, कोटा में ट्रकों के पहिए हमें हुए नज़र आया हर्ताल की बज़े से लोगों ने इस बात की भी आशंका है कि पेट्रोल डीजल की कमी हो जात हुई जा सकती है और इसी बज़े से पेट्रोल पंपों पर भी लम्ली चतार से कि खुए है और इसके खिलाब जो है ड्राइवर आंदोलन पर है और अब इसका असर दिखना सुरू हो चुका है आप देख सकते राजधानी में अधिकांस पेट्रोल पंप ड्राई हो चुका है और जहां पर पेट्रोल उपलब्द है वहां पर इस प्रकार से वहानों की कतारे देखी जारी यहां पर हजारों की संख्या में इस पेट्रोल में लोग पेट्रोल लेने के लिए नहीं नहीं निकल रही है जिसके करण जो है ड्राइवर हरताल पर बैठे हुए और अधिकांस प्रकार के नजारे देखने को मिल रहे हैं और अभी करण बताया जा रहा है यदि ऐसी स्थिती रही तो आने वाले दिन में पेट्रोल नहीं मिल पागा ने अभी तो समय लगेगा सुच्रों लग रहे समय लगेगा से ड्राइवर जो है वे हरताल पर बैठे हैं वे हैं ट्रांस्पोर्टिंग का काम बंद हो चुका है और पेट्रोल डीजल भी डिपो से नहीं निकल रहे जिसके कारान जो है इस प्रका लेते हैं कहां से आ रहे हो जो है जो है राजभानी राइपूर में सभी जगा देखने को मिल रहे हैं तो वहां पर भी इस प्रकार के हालात देखने को मिल सकते हैं मोटर विकल एक्ट में नया शंसोधन आया है नया कानून बन चुका है इसका विरोध जो है दुरगटना को लेकर वहां चालक करें और इस विरोध के साथ अब आंदोलन भी शुरू हो गया आंदोलन को जो है बस्तर कोरपूट परिवहन संग ने भी समर्थन किया है अभी स संग के अद्यक्ष है सुगदेव सिंग सिद्दू वे भी हमारे साथ है उनसे ही बात करते हैं आप लोगों नों भी आंदोलन का समर्थन क्या क्या लगता है कि यह कानून जो आ रहा है हिताशी नहीं है वहां चलक को देखिए जैसे सुनने में आ रहा है अभी हमारी आल इं प्रश्ता नहीं निकाला जा रहा है और जिस तरीके की ड्रैवर भाईयों में अफवाएं फैल रही है एक कागज वाइरल हो रहा है जिसमें एक दो तीन जन्वरी दोजार चोबीश को चक्का जाम का दिया गया है और यह गुरूपों में वाट्सप गूरूप में इंस्ट विकाय चलती है और सडकों पर हम ट्रके खरीज सकते हैं मैं दस ट्रके खरीज सकता हूं पर दस की दस चला नहीं सकता तो यह बहुत बड़ा रोजगार का साधन है और ट्रांसपोर्टर जो ट्रक हमारे ड्राइवर इससे बहभीत है यह कानून से और वो ट्रके छोड़के लगातार मुझे फोन आ रहे हैं कल भी मेरे सीमें ट्रांसपोर्टर कुछ फोन किये कि हमारे ड्राइवर जो ट्रके खड़ी करके जा रहे हैं कहीं ना कहीं भय का महौल व्याप्त हुआ है बना है तो इस पे मैं आपको यह कहना चाहता हूं कि ड्राइवर हमारा अभी नंग तो इसमेदारी ना ले अगर कुछ एक तरफा अन्याय नहीं होने देंगे अपने ड्राइवर भाई जयुक्त रहेंगे पर बात चीजरूरी तिस गड़ पे क्या इस्तीति राइपूर में जी जैसे आज मेरे को कल भी फोन आया कि जो डीजल पेट्रॉल और गैंस की सप्ला जो टेंकर चालक है वो हड़ताल कर गई कर दी उन्होंने और कल अडिशनल SP और कलेक्टर साब गए थे वहाँ उनको समझाई दी गई कल कुछ टेंकर लोड हुए हैं आज एक तारिक से और पूनिता बंद कर दियाग्या है और जगा जगा डीजल पेट्रोल पंप ड्राई हो रहे हैं डीजल नहीं मिलने के कारण ट्रके खड़ी हो रही है और कुछ ड्राइवर्ण जैसे आज दर्हों चार में चॉके बड़ी करें ड्राइवरों recording करके सड़के ना जाम करें कानून अपने हाथ में ना ले ट्रकों के पहिये थम जाते हो देश के विकास है उसके पहिये थम जाएंगे रुख जाएंगे और यह इस पर जल्दी कोई नीड़ना नहीं लिये गया तो आने वाले दिनों में कहीं न कहीं हाहा कार जैसे स्थी कर दिया है हाइवे पर आबाजाही कुई दरी के सिर्बंध हो गई है वही हसारों वाहनों की पर यह भी थम गए हैं इसका विरोट कर रहे चालो को कहना है कि केंद्र सरकार ने जो कानून बनाया उससे दतकाल वापस लिया जाए जाम से लोग भारी परिशान हो रहे है जाए जब तक यह सरकार नहीं मानेगी तो इन लोग अभी हर्ताल में ही रहेंगे कोई बीड़ी कटता हो जाएगी यदि ड्राइवर वहाँ से भगेगा नहीं अपनी जान नहीं बचाएगा तो उसको वहाँ पर पुब्लिक मार मार के उसको मार डालेगी उसके भी परिवार हैं बाल बच्चे हैं इसलिए ड्राइवर अपनी जान बचाने के लिए भगता है और इसलिए मैं सरकार से गुजारिस करता हूँ कि इस काला कानून को वापिस ले, दस लाग का जो प्रावदान है, ड्राइवर पाथ से दस हजार रुपय भी नहीं मिलता हूँ, वो कहां से दस लाग रुपया देगा, अगर कोई एक्सीडेंट हो जाता है, उस बिच हम उसको अगर नहीं उठाते हैं, हम भग जाते हैं, तो हमको सजा डबल होगा, और दस लाग का जुर्माना और दस साल सजा होगा, हम एक कहां से दस लाग लाग के सरकार को देंगे, बताईगे, दस लाग होता तो हम गाड़ी चलाते क्या, एक तो फोजी जो बोडर पे चलता है, र कानुन को सरकार वापस ले, केंदर सरकार, अमिज सा, मोदी जी सभी मेरा खुजारी सा है, कानुन बनाया है, इसके ततकल वापस कर ले, अन्य था, इलोग जो अलगातार, जो है, ये अपने हर्ता जारी रखेगा, कैमरे में संजो के साथ, जिवन अंधाल दर, आइनेस मोदी की ज्यारंटी के तहट, प्रदेश्वासियों को अयोध्या धाम का दर्शन कराने की योशना पर काम करना शुरू कर दिया है, लेकिन इसी के साथ इस पस्यासत भी शुरू हो गई है, देखे पर लोगात, अयोध्या, इस नाम का शाब्दिक अर्थ है, वह धर्ती जो युद्ध की आशंकाओं से मुक्त हो, लेकिन इसे संयोग ही कहा जा सकता है, कि अयोध्या देश की सियासी महायुद्ध का केंद्र बना हुआ है, अवध में 500 साल बाद, जन आस्था के परियाय प्रभू स्री राम के भव्य मंदिर का निर्मान कारी पूरा होने जा रहा है, ऐसे में इसके गवाह देश भर के लोग बनने को आतू है, इस दिशा में केंद्र और राज लगातार प्रयास कर रहे हैं, इसी करम में 36 गड़ की विश्णु देव साय सरकार ने भी तिर्थ दर्शन के लिए तैयारिया तेश कर दी है, माना जा रहा है जल्द ही राम लला क कर के लोग सभा चुनाओं के पहले प्रदेश के लाखो तिर्थ यात्रियों को अयोध्या दर्शन कराने की योजना है, मान दूसरी योर लोग सभा चुनाओं को देखते हुए कांग्रेस बेक फूट में नजर आ रही है, आप पुराना आप वीडियो निकाल के देख लें जिसमें राजी जी प्रधान मंत्री से तब उन्होंने कहा था कि जो न्यायलय का जो आदेश है उसे एक इंच आगे न पीछे होगा उसके सब्दसा लागू किया जाएगा यह उस समय उन्होंने कहा था और आज हुआ यही यह लोग भले चीकते चिलाते रहे तेकिन न्यायलय के ही आदेश से बन रहा है यह जबरदस्ति स्रेले ने कोशिश कर रहे है देख बाइस तारीक को तो जो आदिया में हो रहा हो तो होई रहा है उसके अलावा भी हमारे प्रदेश के जितने भी क्योंकि हमारा यह पूरा चेतर ननिहाल के रूप मों को जाना जाता है और यहां से ज़्यादा संख्या पे लोग वहां पर जाएंगे और हजारों लाख लोग जाकर को आपर दर्शन करेंगे इसकी व्योस्था भी हो रही है रचना इस तरचना मर रही है पूरे देश में 2010 के माध्यम से वहां दर्शन कराने की व्योस्था कि लोग सबह चुनाओं के पहले राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा और करोडों लोगों को एउध्यादर्शन की योजना से साफ है भाजपा इसका लाब चुनाओं में लेना चाहती है ऐसे में एक तरफ कांग्रेज जहां इसे लेकर बैक फूर्ट में नजर आ रही है वही सियासत से अलग जन्मानस में मंदिर निर्मान का काम पूरा होने और प्रभू स्र प्रिडाम के भव्य मंदिर में विराजमान होने की खुशी हर तरफ नजर आ रही है रायपूर से आई एनस 24-7 के लिए गवरोश अर्मा की रिपोर्ट इदा 36 गड़ में एक बर फिर से हजदेव अर्णय को लेकर सियासत तेज हो गई है हजदेव शेत्र में पेडो की कटाई के मामले में कॉंग्रेस और भाजपा आमने सामने आ गई है आकर हजदेव के मुद्देग पर क्यों हो रही है सियासत क्या है इसके माइने देखे से के बाद एक बार फिर इस मुद्दे पर सियासत तेज है दरसल 36 गड़ विधान सभा में हस्देव अरणे को खनन मुक्तरक ने 26 जुलाई 2022 को अशास की संकल्प सरवानुमती से पारित किया था अब कांग्रेस पेड कटाई के लिए भाजपा को जिम्मेदार बता रही है वहीं स्थानी नेताओं को शामिल किया गया है पांच जनवरी को हस्देव अरणे में पेडों की कटाई मामले की जानकारी लेने के लिए यह जांश टीम मौके पर जाएगी इसके बाद ग्रामिडों से मिले फीडबेक के आधाथ पर कांग्रेस अपनी आगे की रणनिती तैक करे कि वहीं वनमंत्री के दार कश्टब कहते हैं जो वहां के लोगों के हित में होगा वहीं नेड़ा लिया जाएगा कांग्रेस पार्टी के तरफ से जो समीती बनाई गई है उसके संयोज़ा नाटर फ्रेंस आजी हैं और हम सब लोग उसमें सदश्य हैं माने महराज साहब टीह सिंग्दियो जी और हम हैं और बहुत सारे वहां के दोनों जिला के कंग्रेस के अद्धेक्ष हैं सर्भुजा के सुरजपूर के और अन्य विश्टब लोगों को रखे हैं तो जोस दिन संयोज़ा बोलेंगे उस दिन हमोग जाएंगे सर्भुजा जिन लोगों ने कलते हस्दों के विश्टब को लेकर के पिछडी बार तो बहुत सारे विश्टब आये थे और क्या अनुबंध हुआ है और MOU पर क्या-क्या विश्टब है उसको एक बार देख ले कर इस्थानी लोग विरोध कर रहे हैं दूसरी ओर समाजिक और राजनितिक संगठन भी इसे लेकर जंडा बुलंद कर रहे हैं ऐसे में यही उम्मीद की जा सकती है हस्देव अरणने को बचाने के संबंद में जल्द निर्ण हो तभी इस्थानी आधिवासियों के जल अगल जमीन की रक्षा का संगल्प भी पूरा हो सकेगा रायपूर से आई एनिस 24-7 के लिए काउर शर्मा की रिपोर्ट स्वास्त मंत्री श्याम विहारी जैसवाल ने सोमवार को मंत्राले में पूजा पाठ की बाद पदभाद गहड किया स्वास्त मंत्री की सिमेदाली सम्हालने के बाद मंत्री जैसवाल ने कहा है कि प्रदेश के एक-एक प्यक्ति के सहेत सेहत की चिंता की जाए कि आएनेच न्यूस से खास बातचीत करते हुए उन्होंने कहा है कि सुदूर अंचल से लेकर शेहरों तक गुडवत्ता पून स्वास्त सुविधाय उपलब कराना पहला उद्देश रहेगा और पदभाग ग्रहन करते हुए स्वास्त मंत्री ने स्वास्त वेफाग में रिखत पदों पर जल्द भरती करने के नितैश जब है स्वास्त मंत्री श्यां प्यारी जैसवाल जिरो ने आज मंत्राले में अपना पना प्दार ग्रहन करने के बाद बैठक भी लिए आज पदभार ग्रांट करने के बाद बैठक लिए किस तरह के दिशन अरदेश दिया क्या प्रात्मित्ता है स्वास्त को लेकर रहे हैं देखे समय बहुत स्पीड से भगता है आज मेरा पहला दिन था पहला दिन में सभी वरिष्ट अधिकारियों के साथ एक बार परिचात्मक बैठक था बैठक के बाद वीडियो कंफेरेंसिंग के माध्यम से पूरा पूरे 36 गड़के चैसी मेडिकल कालेज के डीन हो और विभीन संस्थाओं के जो संस्था प्रमुक और बरिष्ट लोग हैं उनसे बातचीत हुई है और सभी को आज दिश लोग हों या इसे लोग हों जो इलाज करवाने में स्मर्त रहते हैं तो चाहे उनको 102 की सुईधा हो या 108 की सुईधा हो डिलेवरी के लिए महतारी एक्सप्रेस हो इन सभी सुईधाओं का लाप कैसे मिल सके इसके लिए दिसानर्देश जारी किया गया है काफी महत्पून व्योआ गया और पूरे प्रदेश में यह देखा जाता है कि डॉक्तरों की कमी है प्रदेश में ऐसे में जो है कहीन कहीन जो सुदूर इलाखे के जो हस्प्टल है उसमें अभाऊ एक खास तर पर तो यह डॉक्तरों की कमी दूर करने के लिए किया कदम मुझे लगता है कि MBBS डाक्टर लगभग हमारे बहुत ही कम पद बचे होंगे बागी लगभग हमारी जो पोलिसी है हम लोगों ने उस समय बनाये था कि गाउं में दो साल निवार रूप से देना होगा जो पास आउट है उस अधार पर हमारे पास उसकी संख्या मिल रहा है प उनको किस अधार पर किस पेकेज पर वो काम करना चाहते हैं तो एक बार बैठ के उनके साथ बाच्चित करने की पाहल करेंगे ताकि 36 गड़ में बिसे सग्ड़ों की कमी दूर की जा सके हैं सरकार की कुछ यह उजनायन थी उनकी यूजनायत क्या होगा रिवियू करेंगे उसका निष्ट में नहीं है तो उनकी जिद्य नही पचास जार का है और दस लाग का इसमान काड़ आने बद मुझे लगता है कि इस योजना का कोई आउचित रहता नहीं है इसलिए इस पर समिख्छा करेंगे कि पूरो बड़ती सरकार की योजनाय है उसका रिव्यू किया जाएगा उसके बाद अगर नुप्यों की योजनाय होगी तो उसको बंद किया जाएगा साथ ही उन्होंने कहा कि जो प्रदेश में डॉक्टरों की कमी है खासतों पर जो विशिशक के डॉक्टर की कमी है उसको जल से जल दूर किया जाएगा क्यामर मलकित के साथ स्वपन गॉर खेड़े आनस न्यूज राइपर इदा 36 गड़ की महिला इवं बाल विकास मत्री लक्ष्मी राजवारे ने सोमबार कु मंत्राले में पद्भाग रहन किया राजवारे ने मंत्राले महानदी भवन में पूजा अर्शनाकर कामकार संभाल लिया है वहीं इस मौके पर विभागे सचेव भवनी श्यादव, संचालक देव्या मिश्रा, सहित वरिष्ट विभागे अधिकारी और जनपति निधी भी मौजूते प्रभाल लिने के बाद मंत्री राजवारे ने अधिकारियों से विभागे अकती विधियों के सम्मत में चाचा की और जरूरी निर्देश भी दिये रहे और इसी के साथ इस बोलेजी में फिलाल इतना ही देखते रहे आने स्ट्वाइंटू सावन नमस्कार झाल